जै मातदी दोस्तों उसकी भक्ती का सिलसिला कई सालों तक ऐसी ही चलता रहा। एक दिन उसकी भक्ती से प्रसन्न होकर भगवान ने उसे मंदिर में दर्शन दिये। प्रभू को अपने समाक्ष साक्षात देखकर उस गवाले की आँखों से आशु भेहने लगे। उसने बोला हे प्रभू मैं वर करना चाहता हूं तब भगवान ने उससे पूछा तो मेरी मदद किस प्रकार करोगे इस पर ग्वाला बोला प्रभू अगर आप चाहें तो मैं एक दिन आपकी जगा पर शिला बनके खड़ा हो सकता हूं और आप मेरा रूप धारण करके इस नगर का ब्रहमन कर आईए भगव भगवान अपने भग्त के उस भूले पन से प्रसंद थे जिसके चलते उन्होंने ग्वाले की प्रातना सुविकार कर ली लेकिन भगवान ने उस ग्वाले के सामने एक शर्त रखी वे बोले कि पूरे दिन में तुम्हारे सामने कई लोग आएंगे कई विंतियां करेंगे लेकिन तुम बस उनकी प्रातनाई सुन लेना, कुछ बोलना या करना मत। मैंने सभी के लिए पहले से ही नियती तैक कर ली है। भगवान की यह बात सुनकर उस ग्वाले को बड़ा अश्यरे हुआ। वह मन ही मन विचार करने लगा कि इसका मतलब भगवान हमारी प्रातनाई अंसुनी कर देते हैं। अपने मन में हजारों स्वालों के बावजूद वह शांत रहा और शर्त मान कर भगवान के स्थान पर शिला रूप में खड़ा हो गया। सबसे पहले मंदिर में एक व्यपारी आया और बोले भगवान मैंने एक नया व्यपार शुरू किया है। उसे खूब सफल बनाईएगा। जैसे ही व्यपारी उस मंदिर से जाने लगा तो उसके धन की पोटली नीचे गिर गई। इस बास से अंजान व्यपारी वहां से चला गया। शर्त के मताबिक व्यपारी वह गवाला चुप रहा। इसके बाद एक गरेब आदमी आया। और भगवान से बोला हे प्रभू मेरे घर में खाने को कुछ नहीं है। मुझ पर प्रिपा कीजिए। तबी उसकी नजर व्यपारी की गिरी धन की पोटली पर जाती है। वह भगवान का धन्यवाद करता है और पोटली लेकर वहां से चला जाता है। तीसरा व्यक्ति मंदिर में एक नाविक आता है। यह कहता है कि मैं काम की तलाश में समुंद्र पार कर उस और जा रहा हूं। मेरी यात्रा में कोई अर्चन ना आए। आप ऐसी कृपा कीजिएगा। नाविक भगवान से प्रातना कर ही रहा था कि उतनी ही देर में व्यपारी सब लोगों को लेकर मंदिर में आ जाता है। और कहता है कि मेरे बाद मंदिर में यह नाविक ही आया था। इसका आर्थ है कि मेरे धन की पोटली इसी ने चुराई होगी। इसे बंदी बना लीजिए। यह देखकर ग्वाला सोचता है कि मैं किसी के साथ अन्याय नहीं होने दे सकता। और वहे अपनी शर्थ भूलकर बोल पड़ता है कि धन की पोटली नाविक नहीं बलकि एक गरीब मनुश्य के पास है। सैनिक उस गरीब को कारवास में डाल देते हैं, नाविक अपनी यात्रा पर निकल जाता है और व्यपारी अपना धन लेकर घर चला जाता है। गरीब को मिल चुका होता है और धन मिलने पर उसके बच्चे भूके नहीं मरते। रही बात नाविक की तो नाविक जिस समुंद्र की यात्रा पर जा रहा था उसमें भीशन तुफान आने वाला था। अगर वहे कारागास में रहता तो उसकी जान बच जाती। भगवान की बात सुनकर गौले को समझ आया कि सुबा जिस बात पर वहे अश्चरे कर रहा था असल में उसका अर्थ क्या था। दोस्तों इसी तरह से भी हमारे जीवन में कई बार मुश्किले आती हैं जब हमको लगता है कि हमारे साथ बहुत गलत हुआ। परंतु इस घटना की पीछे भगवान की क्या मन्शा होती है हम इस बात से अंजान होते हैं इसलिए जब भी आप पर कोई मुसीबत आए तो उदास होने की बजाए इस कहानी को याद करके भगवान पर अपना विश्वास बनाए रखें इसी के साथ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए आपने दोस्तों रिश्टिदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेश करें ताकि नया नाटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहु सके धन्यवा दोस्तों